Radhe Radhe दोस्तों, housie things में आपका स्वागत है। आज हम आपको 3 नंबर laddu Gopal के लिए ये सुंदर सी नैपी ड्रेस बनाना बताएंगे। अगर आप इस तरह से ड्रेस पहनाएंगे तो आपको नैपी पहनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो देखते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। आज हम आपको 2 और 3 नंबर laddu Gopal के लिए ड्रेस बनाना बताएंगे। उसके लिए हमने ये 2 पट्टी ली है। ये हमने कॉटन का फैब्रिक लिया है। इसकी चौड़ाई हमने 2.5 इंच और लंबाई 23.5 इंच ली है। और एक और इसकी लंबाई हमने 8.5 इंच और चौड़ाई हमने 2.5 इंच ली है। अब इस वाली पट्टी को हम ऐसे उल्टा रखेंगे और इधर से इसको फोल्ड करके इस तरह से फोल्ड करेंगे और इधर अब हम सिलाई लगा देंगे। इसमें देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है नीचे साइड और इसके दोनों किनारों पर भी सिलाई लगा ली है इस तरह से। अब हम प्लेट्स बनाएंगे तो इसको ऐसे रखेंगे और इस तरह ऐसे बनाएंगे। और हमें प्लेट्स बिल्कुल महीन महीन बनानी है, छोटी छोटी सी ऐसे बनाएंगे और इधर हम सिलाई लगाते जाएंगे। इसमें देखिए हमने ये प्लेटें बना ली हैं इस तरह से। अब इसमें हम नेफा लगाएंगे तो उसके लिए हमने एक ये पट्टी ली है। इसकी लंबाई हमने 4.75 इंच और चौड़ाई हमने इसकी लगभग 1.25 इंच ली है। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके उल्टे साइड लगाएंगे। हम ऐसे रखेंगे और इस पे हमें ऐसे सिलाई लगानी है। इसमें देखिए हमने ये सिलाई लगा ली है इस तरह से। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरह से और सिलाई लगाएंगे। फोल्ड करके इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। और अगर आप इसी में डोरी डालना चाहते हैं इस तरह से तो डोरी डाल दें, फिर उसके बाद सिलाई लगाएं, या फिर बाद में डोरी डालना चाहते हैं तो बाद में भी डाल सकते हैं। अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। इसमें देखिए हमने सिलाई लगा दी है, इसे इतना कंप्लीट कर लिया है। अब एक पट्टी हमने जो और ली थी इसके साथ, उसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे दोनों तरफ से ऐसे रखेंगे और इधर हम सिलाई लगा देंगे। इधर इसमें हमने सिलाई लगा ली है। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इस इधर तक सिलाई लगाएंगे। इधर हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब इसके सेंटर पर इसको इस तरह से रखेंगे, इधर निशान लगाएंगे, ऐसे रख के इधर हम सिलाई लगा देंगे। देखिए इसमें हमने ये सिलाई लगा दी है। ये हमारी नैपी ड्रेस बन गई है। अभी हम आपको पहना के दिखाएंगे। पहले कैप बनाना बताते हैं। उसके लिए हमने ये किया पट्टी ली है। इसकी लंबाई सॉरी चौड़ाई हमने डेढ़ इंच डेढ़ इंच ली है और इसकी लंबाई बारह इंच ली है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके इधर हम सिलाई लगा देंगे। इधर हमने देखिए सिलाई लगा दी है। अब इसमें हम छोटी-छोटी प्लेट्स बनाएंगे इस तरह से, इस तरह से, और हम सिलाई लगाते जाएंगे। इसमें देखिए हमने सिलाई लगा दी है। इस तरह से फ्रिल बन गई है। ये देखिए अब हम एक ये कपड़ा लेंगे। इसकी लंबाई हमने सवा तीन इंच और चौड़ाई लगभग सवा एक इंच ली है। अब इसको इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे ऐसे, और इधर हम सिलाई लगाएंगे। इधर हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और एक सिलाई हम इधर लगाएंगे। में हमने ये सिलाई लगा दी है। अब इसको ऐसे उल्टा रखेंगे इस तरह से और इधर सिलाई लगाएंगे। इधर हमने इसमें देखिए सिलाई लगा दी है। अब हम ऊपर सिलाई लगाएंगे सुई से इस तरह से। और इसे अब हम बांध देंगे ऐसे।
सीधा करेंगे। देखिए हमारी कैप बन गई है। अभी हम आपको पहना के दिखाते हैं। ये ड्रेस हम 3 नंबर laddu Gopal को पहना रहे हैं। अगर आप इस तरह से ड्रेस पहनाएंगे तो आपको नैपी पहनाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से इसे हम आगे बांध देंगे। डोरी डली है तो इसके घेर को हम ऐसे एडजस्ट भी कर सकते हैं। देखिए इसे हमने पहना दिया है। अब हम कैप लगाएंगे। ये देखिए हमारे laddu Gopal जी कितने सुंदर लग रहे हैं और नैपी पहनाने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें। Thank you.